नमस्कार दोस्तों, parma Education की यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं। आज बात करेंगे RTE 2009 और मैराथन क्लास के बारे में। पहले मैराथन क्लास चलाई जाएगी, यानी नोट चलाएंगे, जितने भी महत्वपूर्ण नोट या फैक्ट हैं उन सभी को रखा जाएगा और सभी लोग कॉपी पे लेके बैठ जाइए। और आगे बढ़ने से पहले बता दें कि जिन भाई बहनों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके parma Education चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही क्या करिए, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जैसे ही लाइव आ जाए आप लोगों के पास एक एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और शेयर जरूर जरूर करें, अपने अपने ग्रुपों में क्या करिए, शेयर जरूर करें, ठीक है। शेयर कर दीजिए ताकि अधिक से अधिक लोग जुड़ सकें। अगर एक बार आवाज़ क्लियर जा रही है तो एक बार जरूर यस करिए, यस करिए तो आगे बढ़ रहे हैं। अगर आवाज़ क्लियर जा रही है और आप लोग नोट बनाने के लिए तैयार हैं तो एक बार यस करिए। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं। लेकिन हम देखिए एनसीएफ 2005 को अगले क्लास में मैराथन करेंगे, लेकिन आज केवल हम बात करेंगे RTE 2009 के बारे में, क्योंकि यहाँ से आप लोगों को 4 से 5 नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है। तो सभी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और यहाँ देखिए, यहाँ पे RTE 2009 के अंतर्गत यानी शिक्षा का अधिकार अधिनियम आता है, ठीक है। और यहाँ पे बात करेंगे अब पहले फैक्ट से, और सभी लोग एकदम ध्यान से देखिएगा और अच्छे से नोट बनाते चलिए। देखिए, RTE लागू करने वाला भारत 135वां देश है, जबकि पहला देश नॉर्वे। याद रखिएगा, RTE लागू करने वाला भारत 135वां देश है और पहला देश जो है नॉर्वे है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने, और सभी प्रश्नों को एकदम फटाफट करते चलेंगे। और जो लोग नहीं लिख रहे हैं तो स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा, ठीक है, क्योंकि इसका पीडीएफ फाइल नहीं मिलेगा। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे अगला क्या करा कि RTE यानी 20 जुलाई 2009 को ये विधेयक राज्यसभा में पारित हुआ था। कब RTE पारित हुआ था राज्यसभा में? तो याद रखिएगा 20 जुलाई 2009 को, और 4 अगस्त 2009 को लोकसभा में पारित हुआ था। देखिए राज्यसभा में आपका 20 जुलाई 2009 को और यहाँ पे लोकसभा में आपका 4 अगस्त 2009 को पारित हुआ था। इन दोनों का कंबाइंड है, आप लोग इसे याद रखिएगा। और 26 अगस्त 2009 को तत्कालीन राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल का यहाँ पे हस्ताक्षर यानी उनकी साइन हुई थी। कब हुई थी? यानी 26 अगस्त 2009 को। और याद रखिएगा कि 27 अगस्त 2009 को राजपत्र में प्रकाशित हुआ था। RTE कब प्रकाशित हुआ था? तो 27 अगस्त 2009 को प्रकाशित हुआ था कि इसे लाया जाएगा। और लागू कब किया गया था? देखिए 1 अप्रैल 2010 को जम्मू कश्मीर को छोड़ के शेष भारत के सभी राज्यों में RTE लागू कर दिया गया था 2009 अधिनियम, ठीक है। याद रखिएगा कि जम्मू कश्मीर को केवल याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर को छोड़ के भारत के सभी राज्यों में ये RTE लागू कर दिया गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक्स में, देख लेते हैं अगला टॉपिक्स हमारे यहाँ पे क्या कर रहा है। देखिए अगला टॉपिक्स ये कर रहा है हमारा कि इस विधेयक को लाने, लाने के लिए दिसंबर 2002 में संविधान का छियासीवां संशोधन किया गया था। देखिए छियासीवां संशोधन कर कर क्या किया गया था, RTE को पारित करने के लिए 2002 में संविधान के छियासीवें संशोधन को, को लाया गया था, उसमें उसे बदलाव करके RTE 2009 लाया गया था। और यहाँ पे देखिए बात करेंगे RTE को मूल अधिकार बनाने के लिए भारतीय अनुच्छेद 21 में खंड ए अनुच्छेद 21 अ के को जोड़ा गया था, यानी उसके अध्याय को। याद रखिएगा, संविधान में जितनी भी संविधान है उसे आप हटा नहीं सकते हैं, संविधान में एक अलग सा पेज जोड़ सकते हैं संशोधन करके। याद रखिएगा, उसे हटाया नहीं जा सकता, उसमें संशोधन करके एक अलग सा पेज जोड़ दिया जाता है संविधान में। और देखिए, इसके अलावा अनुच्छेद 45 व इक्यावन में भी में भी RTE का बदलाव किया गया था। और अगला देखिए यहाँ पे कह रहा है कि इस अधिनियम में सात अध्याय और अड़तीस धाराएँ हैं तथा एक अनुच्छेद है। याद रखिएगा RTE में कितने अध्याय हैं, तो सात अध्याय हैं और कितनी धाराएँ हैं, अड़तीस हैं और अनुच्छेद कितना है, एक है। चलिए अब सभी धाराओं के बारे में हम लोग जान लेते हैं, क्योंकि धाराओं से यहाँ पे सभी प्रश्न में आते हैं, टेट हो जाए सी टेट हो, आप लोगों को तीन नंबर मिलेंगे। याद रखिएगा तीन नंबर मिलेंगे। तो चलिए देख लेते हैं महत्वपूर्ण धाराएँ के बारे में। यहाँ पे देखिए पहला यानी धारा पहला क्या कहता है, अधिनियम के संक्षिप्त नाम और लागू होने की तारीख। धारा एक में अधिनियम का, का नाम क्या है और उसे लागू करने की तारीख को निर्धारित किया गया था। और धारा दो ए में बालक बालक छः से चौदह वर्ष का जो बालक है, बालिकाओं को शिक्षा दी जानी चाहिए। छः से चौदह वर्ष के बालिकाओं को क्या करना चाहिए, शिक्षा देनी चाहिए धारा दो ए के अंतर्गत, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, और बी के अंतर्गत क्या आता है, शिक्षा यहाँ पे प्रारंभिक शिक्षा एक से आठ तक चलेगी, ठीक है। प्रारंभिक शिक्षा जो होती है बालक की वो एक से आठ तक होगी। और सी में कहा गया है समूची सरकार, राज्य, केंद्र सरकार और केंद्र शासित प्रदेशों की सरकार के लिए ये धाराएँ दो के अंतर्गत आता है कि एक से लेके कक्षा आठ तक ये प्रारंभिक शिक्षा होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक्स में देख लेते हैं। अगला टॉपिक्स हमारा यहाँ पे क्या करा है, देखिए धुंधला है पेज, लेकिन अच्छे से आप लोग समझिए। और यहाँ पे देखिए धाराएं, यहाँ पे धारा का राय तीसरा, धारा तीसरे के अंतर्गत क्या आता है, यह निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार छः से चौदह वर्ष के सभी बालिकाओं और बालकों के लिए उपलब्ध कराता है। याद रखिएगा छः से चौदह वर्ष को के बालकों के लिए एकदम जो शिक्षा है वो निःशुल्क होगी। और यहाँ पे देखिए धारा चार के अंतर्गत उम्र के अनुसार प्रवेश, यानी देखिए उम्र के अनुसार प्रवेश देने की की जो अनुच्छेद है, जो धाराएं हैं, वो किसके अंतर्गत आती है, तो धारा चार के अंतर्गत आती है कि बालक की उम्र के अनुसार आप विद्यालय में उन्हें प्रवेश देंगे। बालक की उम्र के अनुसार कक्षा में दाखिला देने का अधिकार सुनिश्चित करता है धारा चार के अंतर्गत, जिसमें बालक अपने आयु के अनुसार प्रवेश ले सकता है और अध्यापक उसकी आयु के अनुसार प्रवेश दे सकता है। यानी मुख्य कहने का बात यह है कि, कि उनके उम्र के अनुसार, उनकी आयु के अनुसार उन्हें दाखिला दिया जा सकता है क्लास में। चलिए अगले टॉपिक से बढ़ते हैं आगे। और बता दें कि लास्ट में पंद्रह प्रश्न रखे गए हैं, याद रखिएगा पंद्रह बहुत ही महत्वपूर्ण RTE से रखा गया है, ठीक है, RTE से याद रखिएगा पंद्रह प्रश्न रखे गए हैं। और लास्ट में कल के आप लोगों के उत्तर भी बताए जाएंगे और आपके नाम भी। यहाँ पे देखिए धारा पाँच के अंतर्गत क्या आता है, धारा पाँच के अंतर्गत आपका पहला आता है बच्चा चाहे जहाँ स्थानांतरित हो सकता है, यानी चाहे जहाँ पे भी वो अपना एडमिशन करा सकता है। और दूसरा आता है राज्य के भीतर भीतर बच्चा जहाँ चाहे, यानी बच्चा यहाँ पे देखिए बच्चा जहाँ भी चाहे राज्य के भीतर कहीं भी एडमिशन अपना करा सकता है। और धारा दो के अंतर्गत क्या आता है, स्थानांतरण प्रमाण पत्र देने से मना नहीं कर सकते, यानी बालक चाहे तो आपकी क्लास से निकल के यानी दूसरे क्लास में हस्तांतरण, यानी वहाँ पे स्थानांतरण यानी पहुँच सकता है और आप उसे टीसी देने से मना नहीं करेंगे, ठीक है। और तीसरा देखिए करा स्थानांतरण प्रमाण पत्र न होने पर भी प्रवेश से इनकार नहीं करें, यानी किसी बालक के पास अगर स्थानांतरण, यानी आपके पास टीसी नहीं है तो कोई भी विद्यालय आपको प्रवेश देने से नहीं रोक सकता। और यहाँ पे देखिए अगला हमारा ये करा है कि बालक अपने अनुसार स्थानांतरण कर सकता है, यानी कहीं भी बालक अपने अनुसार पढ़ाई कर सकता है। अब बात करेंगे धारा छः के बारे में। धारा छः के बारे में देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही गई है कि अधिनियम लागू होने से तीन वर्ष के भीतर, यानी जब अधिनियम लागू हुआ उसके तीन वर्ष के भीतर बच्चे के घर से एक किलोमीटर के अंदर तथा तीन किलोमीटर के अंदर क्रम क्रमशः प्राथमिक तथा उच्च प्राथमिक विद्यालय होना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि एक किलोमीटर के अंदर प्राथमिक विद्यालय होना चाहिए बालक के, और यहाँ पे तीन किलोमीटर के के अंदर क्या होना चाहिए, उच्च प्राथमिक विद्यालय होना चाहिए कि ताकि बालक अच्छे से वहाँ पे जाके पढ़ाई कर सके, जिससे बालक अपने घर से एक किलोमीटर के अंदर प्राथमिक शिक्षा प्राप्त कर सके और तीन किलोमीटर के अंदर क्या कर सके कर सके बालक जो है उच्च शिक्षा प्राप्त कर सके। यानी बालक को सभी सुविधाएँ उसके पाँच किलोमीटर के अंदर, यानी तीन किलोमीटर तक उसको क्या होना चाहिए, उसको यहाँ पे उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए विद्यालय होनी चाहिए बालक को, और तीन किलोमीटर के, एक किलोमीटर के अंदर क्या होना चाहिए, बालक को प्राथमिक शिक्षा देने का विद्यालय होना चाहिए। और यहाँ पे देखिए धारा सात के अंतर्गत क्या आता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, केंद्र एवं राज्य की व्यय, यानी कौन सा रा, राज्य कितना भी कितना पैसा खर्च करेगा शिक्षा पे, और यहाँ पे और केंद्र कितना पैसा यहाँ पे व्यय करेगा। देखिए पहले जो थी और अब में बहुत अंतर है। देखिए पहले का अनुपात जो था पैंसठ और यहाँ पे पैंतीस का रेशो था, और अब जो है वो 2018 के अंतर्गत क्या हुआ, बदलाव करने के बाद 60 और 40 का हो गया। मतलब ये है कि पहले जो केंद्र था शिक्षा पे व्यय पैंसठ परसेंट करता था और राज्य जो था पैंतीस परसेंट करता था, और अब क्या है, अब जो है साठ परसेंट करता है, यानी पाँच परसेंट केंद्र ने घटा दिया है और चार परसेंट यहाँ पे पाँच परसेंट पैंतीस में जोड़कर राज्य सरकार को व्यय करने के लिए कहा गया है। यानी अब जो है शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए राज्य सरकार पाँच परसेंट का योगदान और देगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, धारा आठ के बारे में देख लेते हैं। धारा आठ और नौ, दस, ग्यारह, बारह क्या कहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसे लिख लीजिएगा। देखिए धारा आठ के अंतर्गत क्या आता है, समूची सरकार का कर्तव्य, यानी कर्तव्य क्या है सभी सरकार का, धारा आठ के अंतर्गत आएगा। RTE के अंतर बालक को किस प्रकार से शिक्षा देनी है, और धारा नौ के अंतर्गत आपका आएगा स्थानीय अधिकार के कर्तव्य, यानी बालक और शिक्षक और उसके समाज में क्या उनका अधिकार है, उसको उनका कर्तव्य क्या है, उसके लिए है धारा नौ में। और यहाँ पे धारा दस के अंतर्गत आएगा माता पिता या संरक्षक, यानी माता पिता का तात्पर्य यहाँ से ये है कि उनके बालक जो हैं और संरक्षक, अगर उनके माता पिता नहीं है, कोई और बालक की यहाँ पे देख रेख कर रहा है तो उसके कर्तव्य क्या है, धारा दस के अंतर्गत आता है। अब बात करेंगे धारा ग्यारह के बारे में। धारा ग्यारह के अंतर्गत यहाँ पे विद्यालय पूर्व शिक्षा देने का प्रभाव, यानी बालक के प्रवेश से जोड़कर शिक्षा दिया जाएगा। यहाँ पे कहने का मतलब यहाँ पे पूर्व शिक्षा से यही तात्पर्य है कि बालक जो पहले सीख चुका है उसको जोड़कर क्या करे, आप शिक्षा को पढ़ाएँ, यानी बालक को पढ़ाएँ। ये धारा ग्यारह के अंतर्गत आता है। और बारह के अंतर्गत क्या आता है, निजी विद्यालयों में पच्चीस परसेंट सीटें जो होती हैं, यानी निजी विद्यालय यानी खुद का जो विद्यालय है किसी का उसमें और सरकारी, इन सभी में क्या है कि 25 परसेंट सीटें ओबीसी के लिए होगा और एससी के लिए होगा, एसटी के लिए आरक्षित होगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने धारा तेरह के बारे में देख लेते हैं। तेरह क्या करा है यहाँ पे, देखिए तेरह बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा। और पंद्रह प्रश्न के लिए रुके रहिएगा क्योंकि RTE से ही पंद्रह प्रश्न बना जाएंगे और आप लोगों को केवल एक प्रश्न गलत करना है, उसमें से पंद्रह में से चौदह सही करना है। और देख लेते हैं कितने लोगों का सही होगा। मैराथन क्लास चलाई जा रही है और इसी से प्रश्न आप लोगों को मिलेंगे। देखिए धारा तेरह के अंतर्गत क्या आता है कि कोई भी प्रवेश शुल्क नहीं लिया जाएगा। याद रखिएगा एक से लेकर आठ तक आप लोगों से कोई भी प्रवेश शुल्क नहीं लिया जाएगा। एक से लेकर आठ तक प्राथमिक होगा। अब देखिए जिनकी निजी विद्यालय है, निजी विद्यालयों का तात्पर्य है कि जो खुद से खोल रहे हैं, प्राइवेट विद्यालय हैं, उसमें आप प्रवेश शुल्क नहीं लेंगे। लेकिन इसमें क्या हो रहा है, मनमानी तरीके से फीस लिया जा रहा है। लेकिन उसके अंतर्गत क्या आता है, धारा तेरह के अंतर्गत कोई भी प्रवेश शुल्क नहीं लेगा। प्रवेश शुल्क लेने पर ली गई राशि का दस गुना जुर्माना, यानी आपसे पाँच सौ रुपये लिया जा रहा है तो इसमें याद रखिएगा पाँच गुणे दस, यानी दस परसेंट गुणा कर दीजिए, सीधे सीधे पाँच या दस हज़ार के करीब आप लोग को जुर्माना भरना पड़ेगा, विद्यालयों पे लगाया जा सकता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दूसरा हमारा यहाँ पे क्या कर रहा है कि कोई भी प्रवेश परीक्षा नहीं ली जाएगी। प्रवेश परीक्षा लेने पर पहली बार अगर प्रवेश परीक्षा लिया जा रहा है तो पहली बार पच्चीस हज़ार का जुर्माना लगेगा और बाद में पचास हज़ार का जुर्माना लगेगा। ये धारा तेरह के अंतर्गत आता है, RTE के अंतर्गत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपने चौदह प्रश्न पे, देख लेते हैं चौदह धारा चौदह, पंद्रह और सोलह, सत्रह क्या करा है। देखिए ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अंतर्गत क्या क्या आता है, देखिए धारा चौदह के अंतर्गत आता है कि आयु प्रमाण पत्र न होने पर भी बच्चे को प्रवेश से नहीं रोका जा सकता। यानी बालक की आयु प्रमाण पत्र अगर नहीं है, उसकी योग्यता पर आप क्या करेंगे, उसे विद्यालय में प्रवेश देंगे। आयु प्रमाण पत्र का मतलब ये है कि बालक कितने वर्ष का है, अगर वो आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो बालक को आप नहीं रोक सकते हैं, उसके बौद्धिक क्षमता के अनुसार आप उसे प्रवेश दे देंगे। धारा पंद्रह के अंतर्गत आता है, देखिए प्रवेश से इनकार नहीं कर सकते भले ही बच्चा निर्धारित अवधि के बाद आए। यानी प्रवेश का मतलब यहाँ पे ये है कि अगर आपकी अवधि समाप्त हो गई है और आप पे सीट बची हुई है तो आप उसे बच्चे को नहीं रोक सकते, आपको सीट देना ही होगा, आपको प्रवेश देना ही होगा। और धारा सोलह के अंतर्गत भी देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, वेरी इंपॉर्टेंट लग गया है तो बहुत ही अवरोध और निष्कासन पर रोक है, यानी आप बालक का अवरोध नहीं करेंगे, यानी विरोध नहीं करेंगे, भेदभाव नहीं करेंगे और निष्कासन अपने क्लास से नहीं कर सकते अगर प्रवेश में दाखिला हो गया है, अगर उसने दाखिला लेने की इच्छा कर ली है। और धारा सत्रह देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, शारीरिक और मानसिक दंड पर रोक। याद रखिएगा हमने आप लोगों को पहले भी पढ़ाया है कि आप लोग बच्चों को क्या करेंगे, शारीरिक और यहाँ पे मानसिक दंड नहीं देंगे, उसकी उपचार के कारण को पता करेंगे और उसे शिक्षा देने के लिए सोचेंगे नए नए तरीके, ठीक है। तो धारा सत्रह के अंतर्गत शारीरिक और मानसिक दंड पर रोक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब देखिए बात करेंगे यहाँ पे अठारह, धारा अठारह के अंतर्गत बिना मान्यता कि स्कूल नहीं चलाएंगे, यानी बिना मान्यता प्राप्त किए आप स्कूल नहीं चलाएंगे। पकड़े जाने पर क्या करेंगे आप, स्कूल खोलने पर पकड़े जाने पर यहाँ पे दस हज़ार के हिसाब से जुर्माना लिया जाएगा। यानी आप जब से विद्यालय खुले हैं और जब तक पकड़े गए हैं तब तक के आपसे पैसा लिया जाएगा। और यहाँ पे देखिए दस हज़ार से के हिसाब से जुर्माना लिया जाएगा प्रतिदिन के हिसाब से, याद रखिएगा प्रतिदिन।
और धारा नौ के अंतर्गत आता है विद्यालय के माने या मान, यहाँ पे माने या मानदंडों का वर्णन, यानी अब मापदंड क्या है विद्यालय का, कैसे वो पढ़ाना चाहता है, उन सभी को अनुच्छेद जो है धारा 19 के अंतर्गत आता है। और धारा 20 के अंतर्गत देखिए ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अनु, अनुसूची में संशोधन का अधिकार केवल यहाँ पे केंद्र सरकार को है। जो भी RTE और पाठचर्या है उसमें केवल संशोधन कौन कर सकता है, केंद्र सरकार कर सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने धारा 21 और 22 के बारे में देख लेते हैं। धारा 21 और 22 क्या कर रहा है, याद रखिएगा बहुत ही महत्वपूर्ण है और सभी का स्क्रीनशॉट लीजिए या फिर लिखते चलिए, याद रखिएगा बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से आप लोगों को 4 से 5 नंबर श्योर हैं कि मिलेंगे। देख लेते हैं यहाँ पे धारा 21 क्या कर रहा है कि हर विद्यालय में एक विद्यालय प्रबंधक एसएमसी विद्यालय प्रबंधक समिति, इसका मतलब ये है कि विद्यालय प्रबंधक समिति बनाई जाएगी जिसमें तीन बटे चार यानी तीन बटे चार भाग अभिभावकों से बना रहेगा तथा अभिभावकों का आधा पचास परसेंट केवल महिलाओं। याद रखिएगा अगर सौ सौ परसेंट भाग है तो उसमें से पचास परसेंट केवल महिलाएं होंगी यहाँ पे। और यहाँ पे दूसरा हमारा बात कर रहा है कि बाईसवां धारा बाईस के अंतर्गत क्या था, अधिनियम लागू होने के तीन महीने के भीतर विद्यालय प्रबंधन समिति को विद्यालय विकास योजना एसडीएम यानी स्कूल प्लान योजना, एसडीएम का अगर हम हिंदी में रूपांतर करेंगे तो स्कूल प्लान योजना किस प्रकार से पढ़ाना है बालकों को उसको तैयार करना हो, होगा तीन महीने से के अंदर, यानी विद्यालय आपका खुल गया है तो आप तीन महीने के अंदर उसका कार्य योजना बनाएंगे कि किस प्रकार से पढ़ाना है। अब बात करेंगे यहाँ पे हम धारा यहाँ पे तेईस के बारे में जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये शिक्षक से रिलेटेड है, तो याद रखिएगा आप लोग भावी शिक्षक होने वाले हैं तो इसे याद रखिएगा। देखिए अब क्या कह रहा है यहाँ पे कि तेरह धारा तेरह के अंतर्गत शिक्षक की योग्यता का वर्णन टेट और सी टेट पर निर्धारित करेगा, यानी आपकी योग्यता क्या है ये निर्धारित करने के लिए टेट का एग्जाम और सी टेट का एग्जाम कराया जाएगा। धारा तेईस के अंतर्गत आता है, धारा तेईस के अंतर्गत आप लोगों का टेट और सी टेट का एग्जाम कराया जाता है। और शिक्षकों की योग्यता का वर्णन धारा तीस में निर्धारित किया गया है, याद रखिएगा तीस में निर्धारित किया गया है, जिसमें शिक्षक की योग्यता यहाँ पे देखिए तीस नहीं होगा, यहाँ पे तेईस होगा, तो अपनी योग्यता टेट और सी टेट के माध्यम से निर्धारित करेगा। और वो ये वर्ष में दो बार होता है, याद रखिएगा टेट जो होता है केवल वर्ष में एक बार होता है और सी टेट जो होता है वर्ष में दो बार होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपने चौबीसवें धारा चौबीस के अंतर्गत देख लेते हैं क्या होता है। धारा चौबीस के अंतर्गत शिक्षक का कर्तव्य आता है, तो आप लोगों के लिए याद रखिएगा ये आप लोगों के लिए है कि आप लोगों के कर्तव्य क्या है, और इसे देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से समझिए और इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए ये कह रहा है कि नियमितता और समय, समय का पालन, यानी आपको क्लास क्लास में नियमित रूप से आना है और समय का पालन करना है। और यहाँ पे दूसरा कह रहा है पाठ्यक्रम को समय पर पूरा, यानी आपका जो पाठ्यक्रम छूट गया है उसे समय पे आप पूरा करेंगे। और तीसरा कह रहा है प्रत्येक बच्चे की शिक्षा संभावना पहचानना, यानी बालक को किस विषय में रुचि ले रहा है और किस तरह से पढ़ना चाहता है उसकी शिक्षा को पहचानना, किस प्रकार से पढ़ना चाहता है। और चौथा सरकारी नीतियों का पालन करना, यानी सरकार की कोई भी नीति आ रही है तो आपको पालन करना होगा, ये धारा चौबीस के अंतर्गत आता है और ये किसके लिए, शिक्षकों के लिए, याद रखिएगा आप लोगों के लिए है, तो इसे छोड़िएगा मत, अच्छे से याद कर लीजिए।
अब देखिए धारा 25, 26, 27 और 28 के बारे में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ से आप लोगों को प्रश्न एक मिलेंगे, एक प्रश्न आप लोगों को सी टेट में मिलेंगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या करा। धारा 25 के अंतर्गत क्या आता है, शिक्षक छात्र का अनुपात अनुसूचित में वर्णन किया गया, यानी शिक्षक छात्र का अनुपात क्या होना चाहिए, ठीक है, एक क्लास में, तो वो धारा 25 के अंतर्गत आता है। धारा 26 के अंतर्गत किसी भी विद्यालय में रिक्त पदों की संख्या शिक्षकों की कुल संख्या के 10% से ज़्यादा नहीं हो सकता, यानी शिक्षक के 10% से ज़्यादा नहीं हो सकती आपकी जो संख्या है छात्रों की, पदों की, रिक्त पदों की संख्या जो है यहाँ पे 10% से ऊपर नहीं होनी चाहिए। धारा 27 के अंतर्गत चुनाव, जनगणना, आपदा राहत, इन तीन कार्यों के अलावा शिक्षक को किसी भी अन्य गैर शैक्षणिक कार्यों में नहीं लगा सकते। यानी याद रखिएगा शिक्षक जो हैं, यानी आप टीचर हैं, हम टीचर हो गए तो क्या करेंगे, हमें केवल आप जो सरकार है केवल चुनाव में, जनगणना में, आपदा राहत में ही केवल लगाएगी, इसके अलावा कहीं पे भी नहीं लगाएगी। ये धारा 27 के अंतर्गत आता है। और 28 के अंतर्गत क्या आता है देख लेते हैं। धारा 28 के अंतर्गत सरकारी टीचरों को ट्यूशन पढ़ाए जाने पर रोक, यानी अगर आप सरकारी टीचर हो गए हैं तो आप लोगों को यहाँ पे ट्यूशन नहीं पढ़ा सकते हैं, ये धारा अट्ठाईस के अंतर्गत आता है। अगर पकड़े गए तो आप लोगों के निष्कासित भी किया जा सकता है आप लोगों को विद्यालय से, और आप पे जुर्माना भी लगाया जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। याद रखिएगा अगर आप टीचर हो गए तो आप लोगों को क्या करना है, ट्यूशन नहीं पढ़ाना है, ठीक है। अगर पकड़े गए हैं तो आपको निष्कासित किया जा सकता है। और यहाँ पे देखिए धारा उनतीस के अंतर्गत क्या आता है, मूल्यांकन एवं पाठ्यक्रम के नियम। देखिए मूल्यांकन किस प्रकार से किया जाए, पाठ्यक्रम का नियम क्या है। देखिए यहाँ पे पहला करा है हमारा कि सर्वांगीण विकास हो मूल्यांकन और पाठ्यक्रम के अंतर्गत। यहाँ पे संवैधानिक मूल्यांकन हो, निष्पक्ष मूल्यांकन, यानी आप भेदभाव मूल्यांकन के समय नहीं करेंगे कि अगर आपके कोई घर का बच्चा है तो आप उसको मूल्यांकन में अच्छे तरीके से करेंगे और जो बाहर का है उसे सही से करेंगे, सही से नहीं करेंगे। तो इसे आप लोगों को विशेष रूप से ध्यान रखना है। और तीसरा करा है सतत एवं व्यापक, यानी पढ़ाते समय भी मूल्यांकन करना है और पढ़ाने के उपरांत भी आप बालकों का मूल्यांकन कर सकते हैं। मूल्यांकन करने का तात्पर्य यहाँ पे यह है कि उनकी कठिनाई क्या है उसे जाँच लें पेपर से पहले। और यहाँ पे देखिए प्राथमिक स्तर पे मातृभाषा का शिक्षण का ही प्रयोग करेंगे। प्राथमिक स्तर पे एक से लेके पाँच तक आप क्या करेंगे, बालकों को केवल मातृभाषा में ही शिक्षा देने का प्रयास करेंगे। और यहाँ पे देखिए हमारा चौथा करा है कि भय मुक्त वातावरण, यानी बालक को कठिनाई से मुक्त करके पढ़ाएंगे। और यहाँ पे आ, लास्ट करा है गतिविधि आधारित शिक्षण, गतिविधि आधारित यानी खेल कूद से संबंधित होगा, ठीक है। तो याद रखिए गतिविधि आधारित, जो गतिविधि आधारित होती है इसमें खेल कूद के माध्यम से बालकों को हम सिखाएंगे। आप लोगों को कुछ नहीं, बस धारा उनतीस के अंतर्गत यहाँ पे सर्वांगीण विकास करना है बालक का, संवैधानिक मूल्यांकन करना है, निष्पक्ष करना है, भेदभाव नहीं होना चाहिए, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन होना चाहिए, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा का प्रयोग करके ही पढ़ाएंगे। और यहाँ पे भयमुक्त वातावरण यानी उनमें डर नहीं होना चाहिए, रुचि होना चाहिए पढ़ने के लिए, और गतिविधि आधारित यानी खेल पे सिखाना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। इतना बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे उनतीस को धारा उनतीस के अंतर्गत आएगा। अब बात करेंगे तीस, इकतीस, बत्तीस, ठीक है, अड़तीस धाराएं, इसके बाद आप लोगों का प्रश्न चलेगा, ठीक है। पंद्रह प्रश्न रखे गए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। धारा तीस के अंतर्गत यहाँ पे प्रारंभिक शिक्षा पूरी होने पर पूर्णता का प्रमाण पत्र, यानी आपकी प्रारंभिक यहाँ पे कक्षा पाँच आप पास कर ले रहे हैं तो आपको एक प्रमाण पत्र दिया जाएगा कि आप पाँच की क्लास पास कर चुके हैं, ठीक है, यानी प्रारंभिक आपकी जो शिक्षा है, यानी पाँच से आठ तक की आपको मार्कशीट दी जाएगी। और यहाँ पे बात किया है हमारा धारा इकतीस के अंतर्गत बच्चों की सुरक्षा का प्रावधान 2005 के बाल सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत आएगा। याद रखिएगा धारा इकतीस में बाल अधिनियम के अंतर्गत बालकों की सुरक्षा होनी चाहिए और ये धारा 31 में आया है। और यहाँ पे धारा 32 के अंतर्गत किसी भी प्रकार की शिकायत आने पर बच्चों से जुड़ी समस्याओं का निपटारा तीन महीने के अंतर्गत होना चाहिए। यानी अगर कोई भी यहाँ पे अगर बालकों से संबंधित आपके पास शिकायत आ रही है तो उसकी शिकायत जो है तीन महीने के अंतर्गत आपको हल ढूंढना होगा कि आखिर शिकायत किस कारण हुई है, किस लिए हुई है, उसकी समस्या क्या है, उस शिकायत का निवारण आप तीन महीने के अंदर करेंगे, वरना आप पे गैर जिम्मेदाराना होने के कारण आपको निष्कासित किया जा सकता है या फिर सस्पेंड किया जा सकता है। तो धारा बत्तीस के अंतर्गत आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस के बारे में, ठीक है। देखिए धारा तैंतीस के अंतर्गत आता है राष्ट्रीय सलाहकार परिषद का गठन। देखिए कि जो परिषद होता है इसके अंतर्गत क्या शिक्षा का निर्णय लेना है, क्या करना है, कैसे उपयोगिता साबित करना है, ये धारा यहाँ पे सलाहकार होते हैं शिक्षा के, ये धारा तैंतीस के अंतर्गत आता है। और चौंतीस के अंतर्गत राज्य सलाहकार परिषद का गठन, यानी राज्य में भी आपका क्या होता है यहाँ पे सलाहकार, यानी किस प्रकार से शिक्षा दिया जाए इस पर राय देते हैं, और ये धारा चौंतीस के अंतर्गत आता है। और पैंतीस के अंतर्गत इस अधिनियम को लागू करने के लिए केंद्र और राज्य सरकारें मार्गदर्शी सिद्धांत जारी करेंगी और इसे लागू करने के लिए केंद्र और सरकार दोनों ही मार्गदर्शी सिद्धांत लागू करेंगे। और धारा छत्तीस के अंतर्गत जुर्माना लगाने से पहले सक्षम अधिकारी की अनुमति, यानी कोई एक उपयुक्त अधिकारी यानी जो सक्षम है उसकी अनुमति लेना जरूरी है। आप किसी पे जुर्माना लगा रहे हैं, किसी शिक्षक पे तो या फिर किसी छात्र पे। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने सैंतीस अड़तीस, यानी देखिए दो हमारा बचा है, इसके बाद हम बात करेंगे कर्तव्य, फिर इसके बाद अपने प्रश्नों पे बात करेंगे। देखिए धारा सैंतीस के अंतर्गत केंद्र केंद्र सरकार, राज्य सरकार, सलाहकार परिषद के अध्यक्ष सक्षम के खिलाफ मुकदमा दायर नहीं कर सकते। जो आपके जो यहाँ पे निर्णय लेगा, आप जिसके राय लेंगे उसकी राय के बिना आप कोई भी एक्शन नहीं ले सकते हैं। केंद्र सरकार और राज्य सरकार उसके खिलाफ मुकदमा दायर नहीं कर सकती और ये अंतर्गत आता है सैंतीस की। आप, आप जैसे एम पी आर सी होते हैं, याद रखिएगा M P R C, M P R C जो होते हैं उनके अंतर उनको आप क्या कर सकते हैं, मुकदमा दायर उन पे नहीं कर सकते हैं। ये 18 से 21 स्कूल के ये एम पी आर सी होते हैं, इनके अंतर्गत सैलरी वैलरी सब आती है, ठीक है। और यहाँ पे बात करेंगे अड़तीस, धारा अड़तीस के अंतर्गत जरूरत पड़ने पर केंद्र और राज्य सरकारें इस अधिनियम में कुछ भागों को बदल सकते हैं। अगर जरूरत पड़ी कि ये अधिनियम सही नहीं है, उपयुक्त नहीं है, तो उनमें क्या कर सकता है, बदलाव कर सकता है। और कौन, केंद्र और राज्य दोनों सरकारें बदलाव कर सकती हैं। और जिन भाई बहनों ने अभी तक लाइक नहीं किया है हमारे चैनल को तो लाइक जरूर करें और साथ में क्या करिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें parma Education चैनल को। चलिए आगे बढ़ते हैं और शेयर कर दीजिए। अब थोड़ा सा ये रह गया है प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसके बाद हम लोग बात करेंगे अपने पंद्रह प्रश्नों पे।
और पंद्रह प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। अनुसूची की बात करेंगे यहाँ पे, अनुसूचियां कौन कौन सी, प्राथमिक स्तर पे साठ छात्रों पर दो टीचर होना चाहिए, यानी तीस तीस का यहाँ पे अनुमान लगाया गया है। प्राथमिक स्तर पे साठ छात्रों पे तीस दो टीचर होने चाहिए। और यहाँ पे इकसठ से नब्बे छात्रों पर आपके तीन शिक्षक होंगे, इक्यानवे से एक सौ बीस शिक्षक छात्रों पे चार शिक्षक होंगे, एक सौ इक्कीस से दो सौ पर पाँच शिक्षक प्लस एक प्रधाना अध्यापक होगा। और यहाँ पे देखिए अगला बहुत ही महत्वपूर्ण है, कह रहा है कि डेढ़ सौ से अधिक छात्रों पर आपका अनुपात जो अनुपात होगा चालीस चालीस अनुपात एक, यानी चालीस छात्रों पे एक आपका टीचर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब उच्च की बातें में बात कर लेते हैं, फिर इसके बाद अपने प्रश्नों पे आगे बढ़ेंगे। देखिए उच्च प्राथमिक स्तर पर शिक्षकों छात्र का अनुपात जो होता है पैंतीस होता है। याद रखिएगा प्राथमिक पे तीस होता है और यहाँ पे पैंतीस होता है। प्राथमिक पर अगर डेढ़ सौ ऊपर है तो चालीस होगा, और उच्च पे भी वही मापदंड अपनाया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सभी विद्यालयों में गणित, विज्ञान, सामाजिक विषय तथा यहाँ पे भाषा के पूर्णकालीन होने चाहिए। कालीन का मतलब ये है कि उसमें अच्छी अच्छी सुविधाएं होनी चाहिए, शिक्षक को पूर्ण ज्ञान होना चाहिए और वहाँ पे पुस्तकालय होनी चाहिए। सौ से अधिक संख्या होने पर एक पूर्णकालीन अध्यापक पर प्लस कार्य शिक्षा, कला शिक्षा, स्वास्थ्य एवं सामाजिक शिक्षा एक एक कालीन शिक्षक अलग से होंगे। याद रखिएगा सौ से ऊपर अगर छात्र हैं तो उसमें क्या होना चाहिए, एक कला शिक्षा होना चाहिए, स्वास्थ्य सामाजिक शिक्षा का एक टीचर होना चाहिए, अलग अलग होंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने कुछ महत्व कार्य दिवस हैं, इसके बाद हम लोग प्रश्नों पे बात करेंगे। कार्य दिवस में इसके अंतर्गत क्या आता है, कार्य दिवस एवं कार्य घंटे। देखिए प्राथमिक स्तर पर हर शैक्षिक सत्र में 200 कार्य दिवस होंगे, जबकि 1000 कार्य घंटे होंगे। और उच्च पे क्या होते हैं, 220 कार्य दिवस होंगे और जबकि 1200 कार्य घंटे होंगे। देखिए प्राथमिक पे क्या होंगे, 200 कार्य दिवस और 1000 घंटे होंगे। उच्च पे क्या होंगे, 220 दिवस होंगे और कार्य दिवस होंगे और यहाँ पे यहाँ पे 1200 घंटे होंगे। आगे बढ़ते हैं अपने अगले और लास्ट है ये हमारा, फिर इसके बाद प्रश्न आएंगे। यहाँ पे हर शिक्षक को सप्ताह में 45 घंटे कार्य करना होगा। हर शिक्षक को क्या करना होगा, 45 घंटे कार्य करना होगा। विद्यालय के महान, यहाँ पे महान है, यहाँ पे देखिए महान नहीं होगा, मान होगा, याद रखिएगा मान और एवं मानदंड होंगे। ठीक है, देखिए हर मौसम में सुरक्षित रहने वाले विद्यालय भवन होनी चाहिए और विद्यालय के चारों तरफ चारदीवारी होनी चाहिए, शुद्ध पेयजल की व्यवस्था होनी चाहिए, बालक बालिकाओं के अलग अलग शौचालय होनी चाहिए और हर विद्यालय में एक पुस्तकालय होनी चाहिए जिसमें बाल साहित्य की किताबें खुली हों, जिसमें बालक क्या कर सके अपने अनुसार रंग बिरंग चित्र को देख कर खेलकूद के माध्यम से और जो बाल साहित्य के बुक हैं उसके द्वारा सीख सके। चलिए पांच मार्गदर्शी सिद्धांत हैं, यही आप लोगों को आने वाले हैं प्रश्न में अब। ठीक है, पांच मार्गदर्शी सिद्धांत कौन कौन से, देखिए पहला शिक्षा को बाहरी जीवन से जोड़ना है, दूसरा रटंत प्रणाली से मुक्त बनाना है, तीसरा केवल पुस्तकों तक सीमित नहीं रहना है, उसके परिवेश से भी जोड़कर पढ़ाना है, परीक्षा को लचीलापन बनाना, और यहाँ पे चौथा कह रहा है कि राष्ट्रीय हित से जोड़कर पढ़ाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने प्रश्नों पे। अब याद रखिएगा आप लोगों के जो उत्तर कल के थे पंद्रह के, वो आज बताए जाएंगे कि कितने लोगों का उत्तर कल का सही हुआ था। और याद रखिएगा कि अपना नाम, ठीक है, अपना नाम जानने के लिए लास्ट तक बने रहिएगा कि कल के उत्तर कितने लोगों का सही है और कितने लोगों का स्कोर कितना हुआ था। देखिए पहला प्रश्न हमारा ये कह रहा है कि RTE 2000 में कितनी धाराएं हैं। पहला करा है कि बावन, दूसरा इक्कीस, तीसरा करा है अड़तीस, चौथा करा है कि पंद्रह। आप लोगों को पढ़ा दिया गया है। तो कल अब जो प्रश्न आएंगे एकदम फटाफट हम लोग करते चलेंगे। तो RTE धाराएं कितनी हैं, बावन है, इक्कीस है, अड़तीस है या फिर पंद्रह है। तो राइट आंसर जाएगा हमारा यहाँ पे अड़तीस के साथ जाएगा। जो RTE 2009 में धाराएं हैं अड़तीस है, अभी अभी आप लोगों ने अड़तीस धाराएं पढ़ी हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पे देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारे यहाँ पे क्या कर रहा है कि यहाँ पे विद्यालय प्रबंधन समिति का वर्णन किस धारा में हुआ है, चौबीस, इकतीस, बीस या फिर इक्कीस। आप लोगों ने सभी मैराथन क्लास ऊपर देखे हैं कि कितने हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और सभी को हल करते आप लोग चलिए। कितने कितने कौन से धारा के अंतर्गत विद्यालय प्रबंधन समिति आता है, चौबीस, इकतीस, बीस या फिर इक्कीस। तो राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए कि राइट आंसर हमारा क्या होगा। दूसरे का राइट आंसर क्या होगा, दूसरे का राइट आंसर जाएगा चौ, यहाँ पे चौथा होगा इक्कीस, धारा इक्कीस के अंतर्गत आएगा। आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे। अब देखिए तीसरे प्रश्न में हमारा क्या करा है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर शिक्षक छात्र का अनुपात क्या होगा। अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा है, तो राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए कि राइट आंसर क्या होगा हमारा। पहला होगा एक अनुपात चालीस, दूसरा होगा एक अनुपात यहाँ पे पैंतीस, तीसरा होगा एक अनुपात तीस या फिर चौथा होगा एक अनुपात पैंतालीस। तो राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए राइट आंसर हमारा तीसरे का क्या होगा। तीसरे का राइट आंसर क्या होगा, देखिए अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा है, तो राइट आंसर जाएगा हमारा यहाँ पे दूसरे के साथ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने चौथे प्रश्न पे देख लेते हैं। चौथा प्रश्न हमारे यहाँ पे क्या करा है। देखिए चौथा प्रश्न ये करा है कि प्रारंभिक यहाँ पे प्राथमिक स्तर पर शिक्षक छात्र अनुपात क्या होता है। देखिए प्राथमिक स्तर पे पूछा है, वहाँ पे उच्च स्तर पे पूछा था, तो क्या होगा। पहला करा है कि एक अनुपात एक यहाँ पे इकतालीस होगा, दूसरा करा है कि एक अनुपात पैंतीस होगा, तीसरा करा है एक अनुपात अड़तीस, चौथा करा है कि एक अनुपात चालीस। तो प्राथमिक स्तर पे पूछा है और यहाँ पे उच्च स्तर पे आप लोगों ने पढ़ा कि एक अनुपात पैंतीस होता है, ये उच्च स्तर पे था और यहाँ पे पूछा है प्राथमिक स्तर पे, तो राइट आंसर क्या होगा, पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। तो देखिए इसका राइट आंसर जो जाएगा चौथे का हमारा यहाँ पे जाएगा एक अनुपाते हमारा यहाँ पे चौथे के साथ जाएगा एक अनुपाते चालीस होगा। आप लोगों ने तुरंत ऊपर पढ़ा है, ठीक है, ये तो डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को सभी, इसीलिए आप लोगों को पहले मैराथन क्लास चलाए गए, फिर इसके बाद नोट चलाए गए। अगर प्रश्न अच्छे लग रहे हो तो एक बार थम्स मारिए, ठीक है, एक बार थम्स मारिए, जल्दी से थम्स मारिए, तो आगे बढ़ रहे हैं, जल्दी से मारिए थम्स। और आवाज़ क्लियर जा रही है तो वो भी बता दीजिएगा, जल्दी से यस करिए तो आगे बढ़ रहे हैं। पांचवा हमारा करा कि अध्यापकों को सप्ताह में कितने घंटे काम करना चाहिए, पैंतालीस घंटे, चालीस घंटे, पैंतीस घंटे या फिर यहाँ पे छः दशमलव पाँच घंटे, यानी लगभग यहाँ पे करा है कि सात घंटे या साढ़े चार घंटे या पाँच घंटे। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। पहला सही होगा, दूसरा, तीसरा, चौथा। शिक्षक को कितने घंटे काम करना चाहिए तो सप्ताह में, तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। इसका राइट आंसर जाएगा हमारे यहाँ पे पहले के साथ जाएगा पैंतालीस घंटे, आप लोगों ने ऊपर ही पढ़ा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं छठे प्रश्न पे देख लेते हैं। छठा प्रश्न हमारे यहाँ पे क्या करा है।
छठा प्रश्न ये करा है कि प्राथमिक स्तर पर एक वर्ष में कितने कार्य दिवस होते हैं। देखिए प्राथमिक स्तर पे बात किया है तो जल्दी से बताइए कि 200 कार्य दिवस होते हैं या फिर 150 कार्य दिवस होते हैं, या फिर यहाँ पे कह रहा है कि 100 कार्य दिवस होते हैं, या फिर यहाँ पे 250 कार्य दिवस होते हैं। राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। प्राथमिक स्तर का, प्राथमिक स्तर का पूछा है तो गलत नहीं होना चाहिए। राइट आंसर क्या होगा, तो राइट आंसर जाएगा हमारा यहाँ पे पहले के साथ जाएगा 200 कार्य दिवस होते हैं, आप लोगों ने पढ़ा है। अब बात करेंगे यहाँ पे उच्च स्तर पे। देखिए उच्च स्तर पर एक वर्ष में कितने कार्य दिवस होते हैं, तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए, राइट आंसर क्या होगा। देखिए यहाँ पे पहला करा है कि 220 कार्य दिवस होते हैं, तीसरा, दूसरा करा है 150 कार्य दिवस होते हैं, तीसरा करा है कि 100 कार्य दिवस होते हैं, चौथा करा है कि 250 कार्य दिवस होते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए, राइट आंसर क्या होगा हमारा। ये देखिए 220 कार्य दिवस होगा और यहाँ पे करा है 150 कार्य दिवस, तीसरा करा है कि 100 कार्य दिवस, चौथा करा है कि हमारा 250 कार्य दिवस। तो राइट आंसर क्या होगा, देखिए इसका राइट आंसर जाएगा हमारा यहाँ पे 220। याद रखिएगा 220 टाइप करने में गलत हो गई है। 220 कार्य दिवस होते हैं आप लोगों के उच्च स्तर पे, प्राथमिक स्तर पे आप लोगों के कितने होते हैं यहाँ पे 200 होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने आठवें प्रश्न पे देख लेते हैं। आठवां प्रश्न हमारा यहाँ पे क्या करा है। देखिए आठवां प्रश्न ये करा है कि अगर प्राथमिक स्तर पर एक छात्र पर छात्रों पर 200 से अधिक, यहाँ पे करा है कि अगर प्राथमिक स्तर पर छात्रों की संख्या 200 से अधिक है तो शिक्षक छात्र अनुपात क्या होगा। पहला यहाँ पे हमारा करा है कि एक अनुपात चालीस छात्र पर, एक अनुपात चालीस छात्र और दो, दो सौ पर पाँच छात्र होने चाहिए। और यहाँ पे तीसरा करा, दूसरा करा है कि एक अनुपात चालीस पे दो सौ छात्र पे दस शिक्षक होने चाहिए, और तीसरा करा है दोनों हो सकते हैं, और चौथा करा है कि इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर जल्दी से बताइए कि राइट आंसर क्या होगा आठवें का। आठवें का राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए कि आठवें का राइट आंसर हमारा क्या होगा। देखिए आठवें का राइट आंसर जाएगा पहले के साथ, ठीक है, पहला हमारा राइट आंसर होगा जी, ठीक है, चालीस छात्रों पे, चालीस छात्रों पे हमारा एक टीचर, याद रखिएगा प्राथमिक स्तर पे पूछा है और उच्च स्तर पे पूछता तो एक अनुपात पैंतीस होता। तो यहाँ पे प्राथमिक स्तर की बात किया है तो प्राथमिक स्तर पे एक अनुपात चालीस छात्र हो गए, यानी चालीस छात्र पे एक टीचर और दो सौ छात्रों पे आपके पाँच टीचर होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नौवें प्रश्न पे देख लेते हैं। नौवां प्रश्न यहाँ पे हमारा क्या कह रहा है। देखिए नौवां प्रश्न ये करा है कि RTE 2009 के अनुसार प्रवेश का आधार क्या होगा। RTE धारा चार के अंतर्गत आप लोगों ने पढ़ा है कि प्रवेश का आधार क्या होगा, योग्यता के आधार पे, दूसरा आर्थिक स्थिति के अनुसार पे, तीसरा रहन सहन के अनुसार पे, चौथा उम्र के अनुसार पे। तो ये गलत मत करिएगा क्योंकि आप लोगों ने ऊपर ही पढ़ा है। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, देखिए योग्यता के आधार पर होगी या फिर आर्थिक स्थिति के अनुसार होगी या फिर रहन सहन के अनुसार या फिर उम्र के अनुसार। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए कि RTE 2009 के अंतर्गत यानी धारा चार के अंतर्गत प्रवेश का आधार क्या होगा। तो राइट आंसर जाएगा चौथा जाएगा यहाँ पे उम्र के अनुसार होगा, ठीक है, याद रखिएगा। और याद रखिएगा ये भी आप लोग कि छः से चौदह वर्ष के बालकों के लिए निःशुल्क शिक्षा होगी।
अब दसवां प्रश्न देख लेते हैं। दसवां प्रश्न हमारे यहाँ पे क्या करा है, बहुत ही महत्वपूर्ण दसवां प्रश्न है, इसे छोड़िएगा मत और क्या करिए शेयर कर दीजिए। और जिन भाई बहनों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाके सब्सक्राइब करने के साथ घंटे का बटन जरूर दबाएं और लाइक कर दीजिए। जितने लोग हैं कम से कम उतने लोग लाइक तो कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, जल्दी से लाइक करिए। और आगे बढ़ते हैं अपने दसवें प्रश्न पे देख लेते हैं। दसवां प्रश्न क्या करा है, कह रहा है कि एक अप्रैल दो हज़ार दस को लागू हुआ। देखिए RTE 2009 लागू हुआ, RTE कब लागू हुआ, एक अप्रैल 2010 को लागू हुआ। दूसरा करा है कि हमारा कि 20 जुलाई 2000 को लागू हुआ। और यहाँ पे तीसरा हमारा करा है कि देखिए तीसरा बहुत ही महत्वपूर्ण है कि तीसरा ये करा है कि 4 अगस्त 2005 को लागू हुआ था। और यहाँ पे चौथा करा है कि 26 अगस्त 2009 को लागू हुआ था। तो राइट आंसर क्या होगा, RTE 2009 लागू हुआ था कब, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, कौन सा ऑप्शन सही है जल्दी से बताइए कि राइट आंसर क्या होगा हमारा। देखिए दसवें का जो राइट आंसर जाएगा हमारा यहाँ पे पहले के साथ जाएगा, याद रखिएगा पहले के साथ जाएगा। एक अप्रैल 2010 को लागू हुआ था और छब्बीस, छब्बीस अगस्त, छब्बीस अगस्त 2009 को प्रतिभा पाटिल का हस्ताक्षर हुआ था, याद रखिएगा। और यहाँ पे देखिए दूसरा हमारा नहीं होगा, याद रखिएगा। अगर यही देखिए हमारा, यही देखिए हमारा हो सकता है 20 जुलाई, देखिए 20 जुलाई 2009 को, याद रखिएगा 2009 को लागू हुआ था। क्या हुआ था हमारा राज्य में लागू हुआ था। और 4 अगस्त 2005 को, याद रखिएगा 4 अगस्त 2005 नहीं होगा 2009 होगा, 4 अगस्त 2000 यहाँ पे 9 को लोकसभा में पारित हुआ था। और 26 अगस्त 2009 को क्या हुआ था, ये राष्ट्रपति का साइन हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने ग्यारहवें प्रश्न पे देख लेते हैं। ग्यारहवां प्रश्न हमारा यहाँ पे क्या करा है, ग्यारहवां प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, करा है RTE 2009 भारतीय संविधान के किस संशोधन से आया है। देखिए यहाँ पे करा है कि दिसंबर 2002 के छियासीवें संशोधन में, दूसरा करा है कि नवंबर 2002 के बाईसवें संशोधन में, तीसरा करा है जून 2005 के पैंतीसवें संशोधन से, और यहाँ पे चौथा करा है कि अगस्त 2002 के बाईसवें संशोधन से। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए, पहला सही होगा, दूसरा, तीसरा, चौथा, कौन से ऑप्शन पे आप लोग जा रहे हैं जल्दी से बताइए कौन से ऑप्शन पे आप लोग जा रहे हैं। हमारा पहला सही होगा, दूसरा सही होगा, तीसरा, चौथा, पांचवा, चौथा कौन सा सही होगा जल्दी से बताइए। यहाँ पे ग्यारहवें का राइट आंसर क्या होगा, देखिए ग्यारह का राइट आंसर जो जाएगा हमारे यहाँ पे पहले के साथ जाएगा, याद रखिएगा पहले के साथ जाएगा दिसंबर 2002 के छियासीवें संशोधन पे। चलिए आगे बढ़ते हैं बारहवें प्रश्न पे देख लेते हैं। बारहवां हमारा प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है, देखिए बारह प्रश्न ये करा है कि निजी विद्यालयों में पच्चीस परसेंट सीटें एस सी एस टी के लिए निर्धारित किसके अंतर्गत आया, किसके अंतर्गत दस पच्चीस परसेंट जो सीटें हैं O B C S C S T के, के लिए यहाँ पे अंतर्गत आता है, आरक्षित है। तो यहाँ पे बात किया है हमारा धारा बारह के, सत्रह के, बाईस के, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बारह का राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। देखिए राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे धारा बाईस बारह के अंतर्गत जाएगा, जिसमें ओबीसी एससी एसटी के लिए 25 परसेंट, याद रखिएगा 25 परसेंट सीटें क्या है निजी विद्यालयों में, याद रखिएगा निजी विद्यालयों में आरक्षित है, आप लोगों ने ऊपर ही पढ़ा है, ठीक है, तो गलत मत करिए प्रश्नों को। आगे बढ़ते हैं।
तेरहवें प्रश्न पे देख लेते हैं, तेरहवां प्रश्न। देखिए पहले ही जब मैराथन क्लास शुरू हुई थी पहला ही प्रश्न था RTE लागू करने वाला पहला देश कौन सा है। तो आप लोगों ने पढ़ा भारत का स्थान कौन सा था, और यहाँ पे देखिए किस, अ, किसने का पहला स्थान है। तो पहला करा है कि ब्रिटेन का पहला स्थान है, दूसरा भारत का, तीसरा करा है अमेरिका का, चौथा करा है नॉर्वे का। तो राइट आंसर क्या होगा, RTE लागू करने वाला पहला देश कौन सा है। देखिए RTE लागू करने वाला भारत कौन सा है और यहाँ पे पहला कौन सा, तो पहला जाएगा हमारा नॉर्वे के साथ जाएगा। पहले ही मैराथन क्लास के पहले ही प्रश्न पे, पहले ही पेज पे था आप लोगों का, तो ये गलत नहीं होना चाहिए था। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौदहवें प्रश्न पे देख लेते हैं। चौदह प्रश्न हमारा यहाँ पे क्या कर रहा है। देखिए चौदह का प्रश्न ये कर रहा है कि शिक्षक की योग्यता का वर्णन किस धारा में। देखिए हमने आप लोगों से बार बार कहा कि इसे स्क्रीनशॉट लीजिएगा और याद रखिएगा ये आप लोगों के लिए, आप शिक्षक होने वाले हैं तो आप लोगों के अंतर्गत था, तो वो प्रश्न देखिए यहाँ पे आ गया कि शिक्षक का कर्तव्य और उनकी योग्यता का निर्धारण किस धारा के अंतर्गत आता है, धारा बाईस, धारा तेईस, धारा सैंतीस, धारा बयालीस। तो राइट आंसर क्या होगा, देखिए यहाँ पे बाईस, यहाँ पे बयालीस तो नहीं हो सकता क्योंकि धाराएं जो थी अड़तीस ही केवल थी, तो अब बचा हमारा तेरह। याद रखिएगा बचा हमारा तेरह। आप लोग देखिए कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो आपको देख के ही पहचान लेना चाहिए कि धारा यहाँ पे बयालीस तो हो ही नहीं सकता क्योंकि धाराएं जो थी अड़तीस RTE के अंतर्गत आया था, तो यहाँ पे अड़तीस था तो यहाँ पे सैंतीस तक दिया है। तो राइट आंसर क्या होगा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा तो हमारा गलत है। तो चौदह का राइट आंसर क्या होगा, देखिए चौदह का राइट आंसर जाएगा हमारा यहाँ पे तेईस के साथ जाएगा, याद रखिएगा धारा तेईस यानी दूसरा हमारा राइट आंसर होगा। अब बढ़ते हैं अपने अंतिम प्रश्न के बाद, इसके बाद आप लोगों के नाम और कल के उत्तर बताए जाएंगे। एनसीएफ 2005 के कुल मार्गदर्शी सिद्धांत हैं। देखिए कुल मार्गदर्शी सिद्धांत कितने हैं, तीन हैं, पंद्रह हैं, सात हैं या फिर पाँच हैं। अभी आप लोगों को पढ़ाया भी बताया भी जाएगा कि मार्गदर्शी सिद्धांत कितने हैं, तो ये प्रश्न आप लोगों के लिए है कि मार्गदर्शी सिद्धांत कितने हैं, तो जरूर बताइए कि यहाँ पे देखिए पहला सही होगा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। जल्दी से बताइए कि राइट आंसर पंद्रह का क्या होगा, क्या होगा, और अपना कमेंट में बताइए और आप लोगों को उत्तर कल बताए जाएंगे। ठीक है, ये प्रश्न आप लोगों के लिए था। और आइए बता दें मार्गदर्शी यहाँ पे देखिए अब बात करेंगे यहाँ पे हम अपने कि कल के उत्तर कितने लोगों का सही हुआ था। देखिए कल के उत्तर जो था पंद्रह का हमारा, पंद्रह का तीसरा था। देखिए उन्होंने कहा है तीसरा सही है, और यहाँ पे देखिए रिया जी कही है दूसरा सही है, चौथा सही है, जबकि ये देखिए दीपक वर्मा जी ने कहा है कि तीसरा, जबकि ये गलत है हमारा। ठीक है, आप लोगों ने ध्यान से देखा होगा तो राइट आंसर जो था चौथा था पंद्रह का, तो यहाँ पे रिया जी का पहले सही आया है। और वैष्णो वर्मा राजवंती जी का भी यहाँ पे पंद्रह का चौथा आया है। राजू सिंह यादव जी का भी यहाँ पे देखिए पंद्रह का यहाँ पे चौथा राइट आंसर हुआ है। और यहाँ पे देखिए हमने कहा था कि अब अपना स्कोर देख लीजिए, और आज के भी पंद्रह के आंसर जो बताए गए थे आप लोगों के उत्तर प्रश्न बताए गए थे उसके उत्तर आप लोगों को देना है। देखिए रिया जी ने कहा है कि ओके, यानी आपका स्कोर बहुत ही अच्छा होगा। और यहाँ पे देखिए वैष्णो वर्मा राजवंती मेरे तेरह सही हुए हैं, पंद्रह में से आपका स्कोर तेरह था, बहुत ही अच्छा स्कोर था। और दीपक कुमार जी का भी यहाँ पे आया कि मेरा भी तेरह राइट था। और यहाँ पे देखिए बहुत हो गए सही, यानी आप लोग आपस में बात कर रहे हैं कि हमारे आज के स्कोर बहुत ही अच्छे थे। और पूजा जी ने कहा है ओके सर, यानी किसी बात के लिए कहा है। और यहाँ पे देखिए तेरह का राइट आंसर, वैष्णो वर्मा जी का तेरह का राइट आंसर है, यानी तेरह का कोई भी राइट आंसर था वो बता रही थी आप।
अब आगे बढ़ते हैं। देखिए इन्होंने कहा है कि ओ यानी सही है कि तेरह का राइट आंसर हो सकता है। पूजा यादव जी इन्होंने कुछ नया अलग करके यहाँ पे थैंक यू सर जी बोला है, तो बहुत बहुत धन्यवाद। ओ यहाँ पे रिया शर्मा जी का भी आया है और यहाँ पे Vaishno Verma Rajwanti thank you sir, यानी इनका नाम लेने के लिए कहा था। और आगे बढ़ते हैं अनुराधा कुमारी जी का। देखिए अनुराधा कुमारी जी ने कहा कि मेरा भी नाम लीजिए, अगर आप क्लास में अगर थे अगले क्लास में तो उसमें अगर थे तो आपके नाम लिए गए होंगे, लेकिन देखिए कल की क्लास में आप थे तो आपका नाम लिया गया है। तो यहाँ पे देखिए अनुराधा ले लीजिए सर, मतलब नाम ले लीजिए। और अनुराधा जी ने कहा है प्लीज़, तो चलिए आज आपके नाम ले ली ले लिए गए हैं, तो आप ये बताइएगा कि आज की उत्तर कौन सा सही है, तो आपके कल भी आपकी स्कोर बताया जाएगा। विनीता कुमारी जी का देखिए यहाँ पे पंद्रह का चार यानी चौथा राइट आंसर है। दीपक कुमार, यहाँ पे दीपक कुमार जी ने रिया को कुछ कहा है, तो देखिए यहाँ पे बात करेंगे अब विनीता कुमारी जी का। देखिए विनीता कुमारी जी कल कह रही थी कि हमारा नाम छूट गया नहीं, छूटा नहीं था, आपका नाम था लेकिन आपने देखा नहीं। तो यहाँ पे देखिए सर मेरा नाम लिए ही नहीं, आपका नाम ले लिया गया था। अनुराधा कुमारी जी ने कहा है ओके सर, यानी आपका नाम लिया जाएगा। और विनीता कुमारी जी लाइव हैं। देखिए फिर इसके बाद राजू सिंह यादव ने कहा है कि सर हम, हमें, हमने आज जंग जीत लिया। जंग तो उस दिन जीतेंगे जिस दिन आप सी टेट क्वालिफाई करेंगे। सी टेट क्वालिफाई करके एक टीचर के तौर पे आप बैठिएगा, तब आप वहाँ पे जंग जीतेंगे। आप यहाँ पे देखिए विनीता कुमारी जी का यहाँ पे मैसेज आ गया, हमने नहीं सुन पाया, यानी आपने अपना नाम नहीं सुन पाया, आपने ध्यान नहीं दिया होगा। चलिए आगे देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए सर मेरा नाम लिए कि नहीं, आपका नाम ले लिया गया था अनुराधा कुमारी जी, ओके, यानी इनका भी नाम लिया गया था। विनीता कुमारी जी लाइव, यानी फिर से वही दोहरा गया है। चलिए आगे देख लेते हैं। अब देखिए कमेंट में किनका किनका आया है कमेंट में, यहाँ पे देखिए वंदना जी का आया है कि बहुत बहुत धन्यवाद सर जी, आज हमारा नाम लिए आपने, आपने प्रश्नों का उत्तर दिया इसलिए आपके नाम लिए गए। पूजा जी का भी आया पंद्रह में चार, यानी उत्तराखंड, यानी उत्तराखंड उत्तरकाशी, पंद्रह का जो उत्तर आपने बताया कि उत्तराखंड होगा, राइट आंसर चौथा आया आपका सही है। और रिया जी का भी यहाँ पे देखिए चौदह, पंद्रह में से चौदह सही हुआ, बहुत ही अच्छा स्कोर आपका रहा है रिया जी। और आगे बढ़ते हैं अपने अगले लोगों के पास देखते हैं। पूजा जी का चौदह सही हुआ है सर, आज बहुत ही अच्छी क्लास थी, थैंक यू. आप लोगों के स्तर के अनुसार ही तो क्लास बनाया जाता है, आप लोग जैसे चाहें वैसे पढ़ सकते हैं। अब विनीता कुमारी जी का देखिए यहाँ पे आया, आज ये क्लास अमेजिंग था, बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों के लिए ही तो क्लास ऐसे बनाए जाते हैं ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। और यहाँ पे सर जी हिंदी की भी मैराथन क्लास चला दीजिए, ठीक है, मैराथन क्लास उसका भी तैयार कर लिया जाएगा और चलाया जाएगा। और आगे यहाँ पे ऋतिक जी ने कहा है कि super class and very nice, यानी next step TET C TET, यानी अगले क्रम के लिए बढ़िए तो अच्छा है, अगले क्रम के लिए बढ़िए। और छाया जी ने यहाँ पे देखिए उत्तर बताया कि छाया वर्मा जी का भी यहाँ पे उत्तर आ गया है कि पंद्रह का चार होगा, तो राइट आंसर था उत्तराखंड। और यहाँ पे देखिए विनीता कुमारी जी का सर चौदह राइट आंसर हुए हैं, थैंक यू सो मच. यहाँ पे देखिए आपने पंद्रह में से आपका स्कोर चौदह रहा, बहुत बहुत ही अच्छा स्कोर रहा, आपने तैयारी बहुत अच्छे से किया। सरिता यादव जी का देखिए यहाँ पे आया है कि पंद्रह का चार उत्तर सही है, तो आपका भी बहुत ही अच्छा सा स्कोर आपने किया। और छाया जी ने तो पूरा उत्तर ही लिख दिया है सभी का। छाया वर्मा जी ने दूसरे का यहाँ पे बताया कि दूसरे का दूसरा सही है। और यहाँ पे देखिए पंद्रह का चार राइट होगा, यानी उत्तराखंड सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। और जिन भाई बहनों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करिए, parma Education चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही क्या करिए, बेल आइकन का बटन जरूर है सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप लोगों के अनुसार ही प्रश्न बनाया जाता है कि आप लोगों कितने अच्छे से प्रश्न को समझें और अच्छे से शेयर कर दीजिए, जरूर शेयर करिए। अब क्लास देखने के बाद क्या करिए, शेयर कर दीजिए। आज के लिए इतना ही। और आज के प्रश्न कितने कितने लोगों का कितना सही हुआ है उसे ज़रूर बताइएगा। और ये पंद्रह का जो स्कोर था, पंद्रह का प्रश्न था, उसका उत्तर आप लोगों को बताना है कि मार्गदर्शी सिद्धांत कितने हैं, कुल मार्गदर्शी सिद्धांत कितने हैं। और आज अपना राय जरूर साझा करिए कमेंट में, कमेंट बॉक्स में जाके अपनी राय जरूर दीजिए कि आज के कि मैराथन क्लास आप लोगों को कैसे लगे और प्रश्न कैसे लगे। और अपना नाम और उत्तर जानने के लिए आप लोग कमेंट जरूर करिएगा। पंद्रह का स्कोर आप लोगों को कल बता दिया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। शेयर जरूर कर दीजिएगा, धन्यवाद।